दोस्तों, जो सीमा पर जवान शहीद होते हैं, pulvama में अभी बयालीस से सैंतालीस हमारे नौजवान शहीद हुए। मरना एक दिन सबको है, आपको भी मरना है, हमें भी मरना है। इस धरती पर रोज लाखों लोग मर रहे हैं, लेकिन सोचिए मृत्यु में भी कौन सी मृत्यु, जो देश के लिए मरता है, जो समाज के लिए मरता है, वो अमर हो जाता है। ऐसे जज्बे को मैं सलाम करता हूं, प्रणाम करता हूं, उनकी वीरता को प्रणाम करता हूं, उनकी सोच को प्रणाम करता हूं, उस मां की कोख को प्रणाम करता हूं जो ऐसे वीर पुरुषों को जन्म लिया है। मैं उनकी बीवियों को भी प्रणाम करता हूं जो उन्हें तिलक लगाकर उनके माथे पर किस देकर उन्हें घर से दूर भेजती हैं। मैं उन बच्चों को भी प्रणाम करता हूं जो ऐसे बच्चे अपने पिता को बाय बोलते हैं जब वो सीमा पर जाने लगते हैं, उनको प्रणाम करके उनका आशीर्वाद लेते हैं और उनके सपने को सच करने की बात करते हैं। मैं उस बाप को प्रणाम करता हूं कि जो ऐसे वीर योद्धा पुरुष का पिता होने का सौभाग्य प्राप्त करता है। तो मौत तो सबको आनी है दोस्तों, लेकिन जो देश के लिए मरता है, समाज के लिए मरता है, धर्म के लिए मरता है, सम-, राम राज की संकल्पना यही है कि जो राम राज मतलब जो समाज के काम आए, अपने स्वार्थ को छोड़कर जो समाज के लिए सोचता है दोस्तों, वो कभी मरता नहीं, वो उसे अमर, अमर शहीद कहा जाता है। तिरंगे का झंडा किसी के कफन के रूप में कभी यूज नहीं किया जाता। और सोचिए, हम जिस तिरंगे को सलाम करते हैं वो तिरंगा ऐसे लोगों के ऊपर बिछ जाता है। कितने सौभाग्य का विषय है कि मैथिली शरण गुप्त ने कहा है कि विचार लो कि मृत्यु हो, न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यो मरो की याद जो करे सभी, हुई न वो सुमृत्यु जो वृथा जिए वृथा मरे, मरा नहीं वही कि जो जिया न आपके लिए। और यही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। वो मनुष्य महान हो जाता है जो मनुष्यता के लिए मरता है, जो धर्म के लिए मरता है, जो देश के लिए मरता है, जो राष्ट्र के लिए मरता है, जो भारत माता के चरणों में अपने शीश को न्योछावर करने की बात करता है, वो कभी मरता नहीं है। वो सवा सौ करोड़ देशवासियों के दिल में जिंदा रहता है। समस्त शहीदों को सत सत नमन, सत सत प्रणाम। उस माटी को प्रणाम जहाँ पर वो पैदा हुए हैं, उस धरती को प्रणाम, उस गांव को प्रणाम, उस देश को प्रणाम, उनके विचारों को, उनके जोश और ऊर्जा को प्रणाम मैं करता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।